देखिए, केरल के वायनाड में लैंडस्लाइड में भयंकर तबाही मचाई है। लैंडस्लाइड से मरने वालों की संख्या लगातार बढ़ रही है। ये आंकड़ा हर दिन एक नया सामने आ रहा है और अब तक जो मरने वालों का आंकड़ा है वो 308 पर पहुंच चुका है। अभी भी करीब 300 के आसपास लोग लापता बताए जा रहे हैं। मौके पर लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। अब तक 3000 लोगों को सुरक्षित निकाल लिया गया है। आज भी 4 लोग सुरक्षित निकाले गए, इनमें 2 पुरुष हैं, 2 महिलाएं हैं। तो रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी चल रहा है। चौथा दिन आज इस हादसे का। अभी तक 308 लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है। पदवेट्टी कुन्नू में 4 लोग आज सुरक्षित निकाले गए, जिसमें 2 महिलाएं और 2 पुरुष, चारों को सुरक्षित बाहर निकाला गया। मलबा ऐसा था, सब कुछ या तो अपने साथ बहा कर ले गया या सब कुछ अपने भीतर समा लिया और इसीलिए चुनौती बड़ी बनी हुई है। रेस्क्यू ऑपरेशन आज भी चल रहा है। मलबे में कहां जिंदगी दबी हुई है, उस तक पहुंचने की सबसे बड़ी चुनौती रेस्क्यू टीम के सामने है। और इस काम में सबसे ज्यादा मददगार जो साबित हो रही है वो डॉग स्क्वाड की टीम है, जिसके साथ रेस्क्यू ऑपरेशन को अंजाम दिया जा रहा है। और इसी की बदौलत आज चौथे दिन भी 4 लोगों का रेस्क्यू मुमकिन हो पाया, जिसमें 2 महिलाएं हैं, 2 पुरुष हैं, जिन्हें सुरक्षित निकाला गया। तो केरल के वायनाड में लैंडस्लाइड ने जमकर तबाही मचाई। हर तरफ तबाही ही तबाही नजर आ रही है। वायनाड से हमारे सहयोगी आशीष उन्हीं की एक रिपोर्ट दिखाते हैं।
वायनाड में जो भूस्खलन हुआ हमारे पीछे की पहाड़ियों से शुरू हुआ। करीब 1550 मीटर की ऊंचाई पे यह भूस्खलन शुरू हुआ। भूस्खलन का प्रभाव क्षेत्र जो इलाका है वो करीब 86,000 वर्ग मीटर का यह इलाका रहा। करीब 8 किलोमीटर तक मलबा का प्रवाह था। और देखिए आप कैसे यहाँ पर हम चुरलमला गांव में हैं और ये उन पहाड़ियों से दूर इस नदी के किनारे बसा हुआ गांव था। भूस्खलन ने इस नदी का प्रवाह चौड़ा किया और भारी तादाद में मलबा बहकर गांव को अपने साथ बहाता हुआ, ऊपर मुंदकई गांव है, मुंदकई के नीचे चुरलमला है, इन दो गांवों को बहाता हुआ नीचे तक पहुंचा और जो अपने साथ का मलबा है वो और नीचे तक लेकर चला गया। नीचे कैलिकट ज़िला है, दूसरा ज़िला है, वहाँ तक इसका प्रभाव दिखा है। शव दूसरे ज़िले तक में मिल रहे हैं और ये इस पूरे जो लैंडस्लाइड है इसकी भयावहता को बचाता है। अब 40 टीमों का गठन किया गया है। 40 टीमें इस लैंडस्लाइड के इलाके और प्रभावित जो नदी है इसके दोनों किनारों पर करीब नीचे तक सर्च करेंगी। आर्मी, एनडीआरएफ, एसडीआरएफ की टीम, साथ में स्थानीय प्रशासन की टीम मिलकर नदी के दोनों किनारों में अब शवों की तलाश नीचे तक करेंगी। और कोशिश ये की जा रही कि जो भी शव नदी के किनारे झाड़ियों में, जंगलों में, पत्थरों में, चट्टानों में फंसे पड़े हैं उनको निकाला जाए। हेलीकॉप्टर की भी इस सर्च अभियान में मदद ली जाएगी। हेलीकॉप्टर के सहारे आसमान से और उसके अलावा अलग अलग एजेंसियों की टीमें ज़मीन पर इस नदी के किनारे सर्च।
तो वायनाड में तबाही के मलबे में जिंदगी की तलाश लगातार जारी है। रेस्क्यू टीमें राहत और बचाव के काम में जुटी हुई हैं, लेकिन वायनाड में मंजर ऐसा है कि देखकर आप भी कहेंगे कि कुदरत इतनी बेदर्द कैसे हो सकती है। उसी की गवाही देती हुई ये अलग अलग तस्वीरें जो इस वक्त आप देख रहे हैं, इसमें तबाही की तस्वीर है। पानी में देखिए किस तरीके से एक कार फंसी हुई नजर आ रही है। रेस्क्यू ऑपरेशन अभी भी जारी है और नाव जो है वही एकमात्र सहारा इस इलाके में बनी हुई है।
इसरो के हैदराबाद स्थित सुदूर संवेदन केंद्र ने वायनाड में हुए लैंडस्लाइड के पहले और उसके बाद की तस्वीरें जारी की हैं और तस्वीरों से इस लैंडस्लाइड की भयावहता का पता चलता है। लैंडस्लाइड की तस्वीरों से साफ होता है कि करीब 80,000 वर्ग मीटर की ज़मीन खिसकी और क्राउन का जो प्रवाह है वो करीब 8 किलोमीटर तक लंबा था। हमारे पीछे की पहाड़ियों से ये लैंडस्लाइड शुरू हुई। हम इस समय चूरलमला गांव में हैं। वहां से जो प्रवाह शुरू हुआ उसके मलबे बहकर इस गांव तक आए और भारी तबाही, चूंकि प्रवाह काफ़ी तेज़ था इसलिए भारी तबाही हुई। नदी का किनारा, ये जो नदी है इसका किनारा चौड़ा हुआ और चौड़ा किनारे के बसे सारे गांव और स्ट्रक्चर, स्कूल्स, बिल्डिंग्स वो इस जो भूस्खलन है उससे तबाह हुए। सैटेलाइट इमेजिंग से ये भी साफ होता है कि ये जो भूस्खलन है ये पहले के पुराने भूस्खलन का ही कंटिन्यूएशन था। पहले एक पुराना भूस्खलन हुआ था, उसी के बाद का जो ये कंटिन्यूएशन में दूसरा भूस्खलन था जिसने इस इलाके में भारी तबाही मचाई है और पूरे इलाके की जो रूपरेखा है वो उसको बदल दिया है।
तो वायनाड से तबाही की ग्राउंड रिपोर्ट्स आप लगातार देख रहे हैं। हमारे सहयोगी आशीष वहीं पर मौजूद हैं और हम बता रहे हैं आपको किस तरीके से आज इस हादसे के बाद चौथे दिन भी रेस्क्यू का काम लगातार जारी है। अभी भी मलबे से जिंदगियां जो हैं वो बाहर निकाली जा रही हैं। आज भी 4 लोगों को बाहर सुरक्षित निकाला गया और इस बीच वायनाड में लगातार जिंदगी की तलाश की जा रही है। सेना के जवान मुस्तैदी से राहत और बचाव के काम में जुटे हुए हैं। सेना ने महज 20 घंटे में 190 फीट लंबा पुल तैयार कर दिया। ये पुल देख रहे हैं आप, 190 फीट लंबा पुल सेना ने तैयार कर दिया महज 20 घंटे में, जो करीब 10 फीट चौड़ा है। इस पुल से 24 टन तक के भार वाली गाड़ियां गुजर सकती हैं। इस पुल के जो मेजर हैं उन सीता शेलके, उनकी टीम ने इस पुल को तैयार किया है।
मुझे और मेरी टीम को ये बेहद हम एक प्राउड फील करते हैं कि हम लोगों के लिए यहाँ पे जो भी ट्रेजेडी में यहाँ पे फंसे हुए हैं इनके लिए हम हेल्प कर पाए, ये हमारे लिए एक सौभाग्य की बात है। मेरी टीम के लिए कुछ चुनौतियाँ ये थी, जैसे कि जो भी हमारे स्टोर्स को यहाँ तक ब्रिज साइड तक लाना था, ड्यू टू हैवी ट्रैफिक वो काफ़ी दिक्कतें आ रही थी कि स्टोर्स हमारे यहाँ पहुँचने के लिए काफ़ी समय लगा। दूसरा एक रेस्ट्रिक्शन था, ये जो ब्रिज लॉन्च हमें करना होता है तो जो बैक स्पेस था वो काफ़ी कम था, उसकी वजह से और due to heavy rainfall it was continuous, that was one of the challenge and this was the only space, बस एक ये जगह थी जहाँ पे एक रेस्क्यू ऑपरेशन को भी किया जा रहा था, जहाँ से डेड बॉडीज़ का मूवमेंट हो, अपने विलेजर्स का जो है मूवमेंट्स जो स्टैंडर्ड थे वहाँ पे फंसे हुए थे उनका मूवमेंट था। तो ये साइट जो है काफ़ी क्राउडेड था, उसकी वजह से थोड़ा सा ये सारी डिफ़िकल्टीज हमें फेस करना पड़ा। लेकिन I would like to thank the civil authorities and everyone, the villagers and the local authorities, they have helped us out in every manner for completion of our task, accomplishing of our task.
और सेना के बड़े अधिकारी बता रहे हैं कि रिकॉर्ड समय में ये पुल बना लिया गया। रेस्क्यू ऑपरेशन में इसीलिए ये काफी मददगार साबित हो रहा है। उन्होंने पुल बनाने वाली पूरी टीम की तारीफ की है।
सबसे बड़ा चैलेंज था इस रिवर के ऊपर ब्रिज का, रिकॉर्ड टाइम में बनाया आप लोगों ने।
Yes, ये this bridge is a symbol of the fortitude of the soldiers of Indian Army who are ready to face any challenge at any point in time to take up even impossible tasks.
ये जो चैलेंज था सर, ये ब्रिज ऑफ कोर्स कनेक्टिविटी एक बड़ा इश्यू था, रिवर का फ्लो भी और वेदर, इसके बीच में कैसे आपने इस टास्क को कंप्लीट किया सर और क्या चैलेंजेस फेस करने पड़े?
Like I said, the major challenges here was the weather. The सबसे बड़ा चैलेंज तो वेदर था। दूसरा चैलेंज यहाँ पे जगह कम है, ब्रिज बनाने के लिए जगह की ज़रूरत है जहाँ पे हम सामग्री डंप कर सकते हैं, तो यहाँ पे स्पेस is less. उसके अलावा ये पूरा ब्रिज का सामग्री इंजीनियर टास्क फोर्स बेंगलुरु से आए हैं, वहाँ से यहाँ तक लाने में भी टाइम लगता है और जल्दी से जल्दी ये ब्रिज बनाना बहुत ज़रूरी था। दिन दिन रात काम करना पड़ा, उसके बाद हमने ये ब्रिज रिकॉर्ड टाइम पे बनाया है।
ये कितना अभी sir rescue and relief operation का स्टेटस क्या है? Because you are monitoring, you are coordinating with forces on ground and different agencies. अभी क्या सिचुएशन है सर ग्राउंड पे और हम क्या एक्सपेक्ट करें अब आगे?
फ़िलहाल हमारा टीम 10 टीम 350 आदमी के करीब ये पूरा इलाका में फैले हुए हैं, सर्च कर रहे हैं। हमारा प्रेयर यही है कि हमें कोई ज़िंदा मिल जाए ताकि हम उनको बाहर निकालें। अगर इसके अलावा डेड बॉडीज़ है तो हम उनको रिट्रीव करने का मदद करेंगे, रिट्रीव करने में मदद करेंगे।